इस वक्त हम मौजूद हैं Noida के Sector 21 Jalvayu Vihar की सोसाइटी में, जहां पर सुबह 9 बजे ये बड़ा हादसा हुआ है। बता दें कि कुछ मजदूर नाली की सफाई कर रहे थे और उन्हीं उन्हीं के सफाई के दौरान यहां पर एक ये दीवार गिरी है जो काफ़ी दिनों से पुरानी बताई जा रही है। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि वो दिखाएं कि किस तरीके से ये जो दीवार है वो गिरी है और इसमें करीब चार मजदूरों की दबकर मौत हो गई है। इसमें करीब बताया जा रहा है कि 12 से 13 लोग जो मजदूर हैं वो काम कर रहे थे, उसी दौरान ये दीवार गिरी है और इस दीवार दीवार गिरने से चार लोग काल के मुंह पे समा गए हैं। फिलहाल जो घायल लोग हैं उनको भर्ती करा दिया गया है। जो चार लोग घोषित किए गए हैं मृत, उन्हें भी भर्ती कराया गया था, लेकिन उन्हें डॉक्टरों ने बता दिया है कि आप इन्हें थोड़े देर से लेकर आए, इसलिए इनकी जान चली गई है। कुछ लोग जो हैं जो घायल हैं वो Kailash Hospital में भर्ती हैं और दो लोग जो हैं वो अभी जिला अस्पताल में भर्ती हैं। तो फिलहाल जो 12 से 13 मजदूर थे उनमें से चार मजदूरों की मौत हो गई है और करीब 9 मजदूर घायल बताए जा रहे हैं। यहाँ पर कुछ लोग हैं हमारे साथ, उनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कैसे हुआ ये हादसा। कैसे हुआ आंटी हादसा, आप बता सकती हैं?
भैया हमें कोई पता नहीं, हम तो इधर है ही ना, हम तो अब आए हैं, हमें पता नहीं है, हमको मालूम नहीं है।
हम लोग तो अब आए, हम लोग को उतना वो नहीं है।
आपको ये कैसे मालूम चला कि ये हादसा हुआ है?
अब देखिए सब बोलते हैं यहाँ पे तो एक दूसरे से पता चला तब हम लोग देखने आए हैं, इससे पहले हम लोग वो नहीं जानते थे।
अच्छा, बताया जा रहा है कि ये जो दीवार गिरी है यहाँ पर, ये कई दिनों से पुरानी बताई जा रही है।
सर मैं बोलूँ
बहुत साल पुरानी है, ऐसी नहीं है, बहुत साल पर जब से सोसाइटी है तब से उससे भी ज़्यादा ही पुरानी है।
आप क्या
पुरानी तो बहुत है, बहुत पुरानी है,
इस ये सर सोसाइटी जो है ये Jalvayu Vihar है, ये डिफेंस वालों की सोसाइटी है, Noida की सबसे पुरानी सोसाइटी है।
पुरानी सोसाइटी है।
सबसे पुरानी है ये।
सोसाइटी यहाँ पे चार्ज करती है लोगों से, मेंटेनेंस लेती है, ज़्यादा वसूल करती है, पर सोसाइटी का उस हिसाब से आप देखेंगे, सर्वे करेंगे तो रख रखाव नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
दीवालों की हालत जो है बहुत जर्जर हो रखी थी, जिसपे सोसाइटी और Noida अथॉरिटी ने इस पे ध्यान नहीं दिया, जो ये एक बड़ा हादसा होके आज हमारे सामने है।
अभी उन मजदूर को तो कुछ नहीं मिलने।
तो इन शिकायतों के बाद भी क्या आप लोगों ने शिकायत की, उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की Noida अथॉरिटी ने इस सोसाइटी पर?
सर ये देखिए, सोसाइटी जो है आई थिंक कोऑपरेटिव सोसाइटी है और ये यहाँ पे जो है चेयरमैन, आई थिंक ये चेयरमैन चलाते हैं सोसाइटी को। तो ये जो सोसाइटी जो है इसको जो है जर्जर हालत में जो है इसकी व्यवस्था जो है साफ़ सफाई रख रखाव उस हिसाब से नहीं हो पाता है जिस हिसाब से चार्ज करते हैं, मेंटेनेंस चार्ज करते हैं। सपोज़ यहाँ पे जो कोई घर खरीदता है लाखों रुपए ये लोग जो है एंट्री के नाम से चार्ज करते हैं, उसको ये लोग जो है वो नहीं करते हैं। दूसरी चीज़ जो है जहाँ तक मेरे नॉलेज में है, मेरे संज्ञान में है, यहाँ पे जो है Noida अथॉरिटी के जो हमारे स्वास्थ्य के कर्मचारी हैं जो नाले साफ़ करते हैं, साफ़ सफाई हमारे प्रदेश में Noida को सबसे उच्चतम स्थान जिन्होंने दिलाया है, उनकी तनख्वाहें दो दो महीने तीन तीन महीने नहीं करते हैं ठेकेदार लोग।
नहीं करते यार, छः हज़ार सात हज़ार से कोई ज़्यादा नहीं देता।
आप पूछ लीजिए।
अभी इस फिलहाल में नौ हज़ार दस हज़ार से ज़्यादा नहीं है और बारह घंटा ड्यूटी लेते हैं।
जब ये हादसा हुआ तो आप उस वक्त यहाँ मौजूद थे?
हाँ, मैं जा रही थी ड्यूटी से, तो पौने नौ बजे के आसपास में गिरा है दीवार। एक लड़का था गाड़ी वाला, उसने भी फ़ोन करा था पुलिस प्रशासन को और मीडिया वाला को, क्या कहते हैं, सॉरी, एंबुलेंस वाला को भी फ़ोन करा था। बाद में आए थे तो पुलिस वाला सब भी ना देख रहे थे, फिर बाद में पुलिस वाला को फ़ोन करा था।
तो प्रशासन के जो पुलिस अधिकारी हैं वो कितनी देर में यहाँ पर पहुँचे?
तो आ, पुलिस वाला तो बीस मिनट का बाद में पहुँच गए थे, पंद्रह बीस मिनट का बाद में। बाद में फिर पुलिस वाला आए थे।
हाँ, हमें
हाँ, सोसाइटी वाले सब कोई नहीं निकला था।
हमें यहाँ ऐसा बताया गया कि कुछ जो स्थानीय लोग थे, आते जाते लोग, उन्होंने इस मौके पर जो लोग घायल थे उनको निकाला, पहले लोगों ने निकाला, उसके बाद प्रशासन और एम्बुलेंस के कुछ लोग अधिकारी आए।
हाँ। हाँ। वो लड़का थे ना गाड़ी वाला, वो लड़के तो निकाल रहे थे ना, मैं भी थी ना वहाँ पे, तो मेरा तो पैरों में, हाँ पब्लिक है तो वो लड़का तो निकाल रहे थे।
तो देखा आपने कि लोगों का कहना है कि जो लोग यहाँ पे मौजूद थे और जो लोग यहाँ से गुजर रहे थे उन्होंने इस हादसे के बाद वहाँ लोगों को निकालना शुरू किया और उसके बाद प्रशासन के अधिकारी और जो एम्बुलेंस है वो यहाँ पर पहुँची। उसके बाद ये पूरा मलबा हटाने का काम शुरू हुआ है। तो यहाँ पे साफ तौर पर कहना है कि लोग जो, जो लोग यहाँ मुस्तैद थे उनकी वजह से कुछ जो लोग हैं जो घायल हैं उनकी जान बच, बच जाएगी और जिनका इलाज जारी है उनकी जान बचेगी, लेकिन जो चार लोग हैं वो उनकी डेथ हो गई है। तो इस मामले पर सियासत भी गर्मा रही है, लोगों का गुस्सा भी साफ तौर पर देखा जा रहा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि इस मामले पर आगे क्या कार्रवाई होगी, Noida अथॉरिटी के जो लोग हैं, जो अधिकारी हैं, उन पर क्या कार्रवाई होगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जिस तरीके से इस मामले पर संज्ञान लिया है, आगे देखने वाली बात होगी कि मामले को कहाँ तक तूल दिया जाता है और कितना आगे ये मामला जाएगा। स्थानीय लोग हैं उनका तो गुस्सा साफ तौर पर दिख रहा है, लेकिन इस मामले पर अब सियासत भी शुरू हो गई है। कांग्रेस के कुछ लोग हैं यहाँ पर जिन्होंने इस मामले को लेकर धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया है और उनका साफ कहना है कि ये जो कार्रवाई, जो भी ये हादसा हुआ है उस पर तुरंत कार्रवाई की जाए और घायलों के लोगों को भी मुआवजा दिया जाए। तो हम उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। जी सर, आपका नाम?
मैं मैं रामकुमार तंवर, Noida महानगर कांग्रेस का अध्यक्ष हूँ और हमारी ये मांग है कि जो आज दुखद घटना Noida के अंदर घटी है, जिसमें हमारे चार मजदूर भाइयों ने अपने प्राण गंवाए हैं और नौ हमारे मजदूर भाई अभी बहुत गंभीर रूप से चोटिल हैं। हमारी सबसे पहले मांग ये है कि जो उनके हत्यारे हैं, जो Noida अथॉरिटी के अधिकारी हैं, जो इस ठेकेदार जो इस काम को करा रहे थे वो ठेकेदार हैं, सबसे पहले उन पर मुकदमा दर्ज करके उनको जेल के अंदर किया जाए। दूसरा, जो हमारे मृतक भाई हैं उनको प्रति व्यक्ति पचास लाख रुपए का मुआवजा मिले और जो हमारे नौ साथी जो इंजर्ड हैं उनको बीस लाख रुपए प्रति व्यक्ति उनको मुआवजा मिले, जिससे कि उनके घर में जो आज देखिए कितना बुरा समय आज आया है और अकारण आया है, उस ठेकेदार और उस Noida अथॉरिटी के उन अधि-, भ्रष्ट अधिकारियों की वजह से आया है। आज उनका जो सुबह जो थी वो एक मातम में बदल गई है। तो हम चाहते हैं कि कम से कम उनको हम अपनी संवेदना देते हैं, कांग्रेस पार्टी की तरफ से हम अपनी संवेदना देने यहाँ आए हैं और हम ये मांग करने आए हैं कि कम से कम ऐसे भ्रष्ट अधिकारियों को और उस भ्रष्ट ठेकेदार को जेल के अंदर डाल के उस उनकी आत्मा को शांति के लिए कम से कम उनको न्याय दिलवाने का काम कराए।
आ, आ, जो यूपी के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, जो इनकी सरकार है, इस पर आप अपने माध्यम से क्या कुछ कहना चाहेंगे उनको कि, कि क्या आपका ये कहना है कि जो Noida अथॉरिटी के अधिकारी हैं उनकी लापरवाही से ये हुआ है, आगे आप इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, निश्चित तौर से इसमें शासन प्रशासन, Noida अथॉरिटी के अधिकारी और ऐसे ठेकेदार, भ्रष्ट ठेकेदार, ये सब की एक गठजोड़ के कारण ये इतना बड़ा हादसा हुआ है। योगी जी ने चार लाख रुपए का मुआवजा ऐलान किया है। चार लाख रुपए में क्या होता है? चार लाख रुपए से ज़्यादा तो जो लोग घायल हैं उनके इलाज में लग जाएगा। आप एक, एक जान की कीमत आप चार लाख रुपए लगाते हैं। मोदी जी, योगी जी को इसमें शर्म आनी चाहिए कि एक आदमी की एक, क्या वो मजदूर है तो इसकी उसकी जीवन का उसका कोई मूल्य नहीं है? आपने चार लाख रुपए लगा दिए हैं, हैं क्या योगी जी चार लाख, हम आठ लाख रुपए देते हैं, हमारे उन भाइयों की जान वापस करा दीजिए। अगर चार लाख रुपए देने से अगर आप योगी जी सोचते हैं कि मैं अपने उस काले जो ये जो इनके जो कारनामे हैं उन पे हम पर्दा डालने का काम कर सकते हैं, कांग्रेस पार्टी हरगिज़ नहीं होने देगी। हम इनके काले कारनामों को उजागर करके रहेंगे। जनता को आज समझ में आ रहा है कि हमने गलत सरकार को चुन लिया है, जो उनकी मौत का सौदागर है, जो उनकी मौत का चार लाख रुपये लगाती है, है ना। तो हम, हम चाहते हैं कि कम से कम पचास लाख रुपए मिले, उनके परिवार को कम से कम वो इस स्थिति में आ सके जो उनके कमाने के जो उनका एक आश्रय था वो आज उनसे छुट गया है। तो कम से कम उनको पचास लाख रुपए मिले, उनके बच्चों के लिए, उनके पढ़ाई के लिए, उनके परिवार में जो उनकी घरवाली हैं, उनकी माँ बाप हैं, कम से कम उनको कुछ एक सहायता राशि ठीक ठाक रूप से मिले।
शुक्रिया सर। हमारे साथ कांग्रेस के कुछ और भी नेता हैं, हम उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे। जी सर, आपका नाम?
देखिए, प्राधिकरण के अधिकारियों की और ठेकेदारों की संलिप्तता है, उसका जीता जागता उदाहरण आज ये नरसंहार है। मैं हमारी कांग्रेस पार्टी की सबसे पहले उस परिवार के साथ में संवेदना है जिन लोगों ने अपने अपने लोगों को खोया है, और उस परिवार के साथ भी हमारी संवेदनाएं हैं उन परिवारों पर जो घायल हैं। हम लोग मांग करते हैं, जैसे कि राम कुमार तंवर ने बताया कि हमारी ये मांग है कि उनको मुआवजा तो दिया जाए, लेकिन उसके साथ साथ प्राधिकरण के ठेकेदार पर कार्रवाई की जाए। कार्रवाई भी 302 का मुकदमा उन पर हत्या, ये सरासर हत्या है कि आप ये देखिए कि किस तरीके से एक दिन में सुबह सुबह परिवार, चार परिवारों में मातम छा जाता है, चार परिवार के चार लोगों की मौत होती है, घायल होते हैं। प्राधिकरण, ठेकेदार, पूरा ये गठजोड़ है और इसके खिलाफ में हम लोग पहले भी कई बार कांग्रेस पार्टी के लोग बार-बार हम लोग इसको उजागर करते रहे हैं, बार-बार कहते रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो सरकार है वो भ्रष्टाचार को दूर करने का जो दावा करती है उसमें फेल है। तमाम हमारे कार्यकर्ता यहाँ अभी और लोग भी आ रहे हैं। जब तक परिवारों को न्याय नहीं मिलता है, प्रत्येक कार्यकर्ता कांग्रेस पार्टी का यहीं जमा रहेगा, बैठा रहेगा।
नहीं, Noida अथॉरिटी इतने बड़े लेवल पे काम कर रही है और उन्होंने ये भी नहीं देखा कि ये दीवार गिर सकती है, इतनी बड़ी दीवार है।
मेरा मानना है कि कहीं ना कहीं सीधा Noida अथॉरिटी के अधिकारियों पर हत्या का मुकदमा दर्ज होना चाहिए। चार आदमियों की उन्होंने हत्या की है ज़बरदस्ती। ये दीवार जो उन्हें पता था दीवार कमज़ोर है, लेकिन उन्होंने ठेकेदारों पर दबाव डाल के ज़बरदस्ती खुदाई करवाई। उसका नतीजा ये हुआ कि बेचारे चार गरीब आदमी अपनी जान से धो बैठे, उनका बच्चा, उनका परिवार पूरा पीछे है। और ऊपर से आके मुझे बताया भी लोगों ने कि चार लाख रुपये घोषणा, यानी ये गरीब की मौत की कीमत सिर्फ चार लाख रुपये उन्होंने लगाई है। हमारा मानना ये है, समाज पार्टी ये कर ये कहती है सरकार से कि इन लोगों को पचास पचास लाख रुपए दिए जाएँ और जो घायल हैं उनको दस दस लाख रुपए दिए जाएँ। और जो भी Noida अथॉरिटी के अधिकारी इस, इस दीवार इस इस काम में जो वो इसके पीछे हैं, उनके खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज किया जाए, चाहे वो कोई भी हो, क्योंकि यहाँ मर्डर हुआ, ये मौत कहेंगे ये, क्योंकि ज़बरदस्ती गड्ढा खुदवाना जब पता है कि दीवार गिर सकती है, सबको पता है दीवार कमज़ोर थी, उसके बावजूद भी आप ज़बरदस्ती काम करवा रहे हो, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आप इनको मौत के मुंह में धकेल रहे हो और उसमें चले भी गए। तो समाजवादी पार्टी इस परिवार के साथ है। हम अभी मिलने भी जाएंगे, जो लोग घायल हैं उनसे मिलने भी जाएंगे अस्पताल में। और हमने राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी को अवगत करा दिया कि ऐसे ऐसे घटना हो गई, उन्होंने भी दुख प्रकट किया है। हम इनके परिवार के साथ हैं और अगर ये हम मांगे नहीं मानेंगे तो समाजवादी पार्टी आंदोलन करेगी, पर इस परिवार को इंसाफ दिलाएगी।
हमारे साथ Noida से डीसीपी हरीश चंद जी मौजूद हैं, हम इनसे बात करेंगे और जानेंगे क्या कुछ हुआ इस मामले में अभी तक। सर,
ये एक सूचना हम लोगों को सुबह मिली थी कंट्रोल के माध्यम से कि एक निर्माणाधीन नाले की सफाई चल रही है, उसमें एक दीवार है वो गिर गई है। इस पर तत्काल रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया। बारह लोग यहाँ काम कर रहे थे, पांच लोग जो है इसमें घायल थे, जिसमें से चार की डेथ हो गई है, एक ठीक है, हल्की चोटें हैं उनको, बाकी जो है वो बचा लिए गए हैं। और जो है इसमें जो भी यथोचित धाराओं में अभियोग है वो पंजीकृत कराया जा रहा है।
सर जैसा कि आ, हमने यहाँ पे कुछ लोग थे उनसे बातचीत की है, तो उनका ये कहना है कि ये पहले से जो इमारत है वो पहले से ही काफ़ी जर्जर थी, तो क्या इस पर पहले जो ये काम चल रहा था उससे पहले ये ध्यान नहीं दिया गया या फिर आ, प्रशासन को इस बात की जरा सी भनक नहीं थी कि अगर यहाँ पे कुछ काम हुआ तो कभी ना कभी ये हादसा ज़रूर हो सकता है?
ये सभी बिंदु जांच के दायरे में आएंगे और चूँकि अथॉरिटीज़ से जो है वो ये काम कराया जा रहा था तो उनके द्वारा भी अपनी एक जांच की जा रही है।
क्या अभी तक इस मामले में किसी पर कार्रवाई हुई है या कोई दोषी पाया गया है सर?
अब ये अभियोग हमारी तरफ से अभियोग पंजीकृत कराया जा रहा है पर परिजनों के द्वारा जो भी तहरीर दी जा रही है उसके आधार पर और तदनुसार कार्रवाई की जाएगी।
तो ये थे हमारे साथ डीसीपी हरीश चंद, जिनका साफ कहना है कि इस मामले पर जो भी दोषी पाए जाएंगे उन पर कार्रवाई जरूर की जाएगी। फिलहाल ये मामला अभी भी इस इस बात पर अटका हुआ है कि ये जो इमारत थी अगर ये जर्जर थी और यहाँ के जो लोग थे वो ये कह रहे हैं कि ये इमारत पहले से ही जर्जर थी, तो यहाँ पर काम करने से पहले क्या देखा नहीं गया, क्या इस बात की पूरी तहकीकात नहीं की गई कि इसमें कभी ना कभी ये हादसा ज़रूर हो सकता है। ये देखने वाली बात अभी फिर होगी कि क्या इस मामले पर कितनी जल्दी त्वरित कार्रवाई प्रशासन की तरफ से की जा सकती है, क्योंकि ये कोई छोटा हादसा नहीं है। चार मजदूरों की मौत हो चुकी है, बारह लोग, बारह बारह से तेरह लोग यहाँ पे काम कर रहे थे। जो चार लोग जो चार लोग यहाँ पे मारे गए हैं उन वो इलाज के दौरान मारे गए हैं और अभी भी नौ लोग जो घायल हैं उनका Kailash Hospital में और जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। फिलहाल अभी देखने वाली बात ये होगी कि इस मामले पर प्रशासन और जो प्रशासन है वो कितनी देर में कार्रवाई करता है, जो Noida अथॉरिटी है उस पर क्या कार्रवाई होती है, उसके जो भी दोषी पाए जाने वाले लोग हैं उन पर क्या कार्रवाई होगी, देखने वाली बात होगी। सभी बिंदुओं पर जांच जारी है। कैमरामैन मान के साथ मैं Shivam Soni, news watch India.